विंटर स्टार्ट होते ही बालों में बहुत सारी प्रॉब्लम देखने को मिलती है। जैसे हमारे बालों का जो ग्रोथ होता है वो स्टॉप हो जाता है, बालों में hairfall की प्रॉब्लम हो जाती है, डैंड्रफ हो जाते हैं, बाल बहुत ज़्यादा डैमेज भी हो जाते हैं, बालों में मॉइस्चर और नमी ना होने के कारण बाल काफ़ी ज़्यादा ड्राई हो जाते हैं, साथ ही बालों का गिरना भी स्टार्ट हो जाता है। ऐसा मेरे साथ भी अभी हो रहा है क्योंकि मेरी हेल्थ इश्यू है और मैं अपने बालों की अच्छे से केयर ना करने के कारण मेरे भी बाल काफ़ी ज़्यादा ड्राई हो गए हैं और बाल बहुत ज़्यादा डैमेज भी हो रहे हैं। थोड़े से मेरे बाल भी निकलने लगे क्योंकि मैं अभी इस टाइम पर कोई हेयर पैक या टाइम टू टाइम ऑयलिंग नहीं कर पा रही थी, तो इसी वजह से मुझे भी थोड़े से हेयर प्रॉब्लम हो गए हैं। तो आज मैं आप लोग के साथ एक ऐसी टिप्स शेयर करने वाली हूँ। एक मैं आप लोग को ऑयल भी बनाकर बताऊँगी, साथ ही मैं आप लोग को एक पैक भी बताऊँगी। तो आज मैं आप लोग के साथ शेयर करने वाली हूँ कि मैं अपने बालों में किस तरीके से ऑयलिंग करती हूँ, क्योंकि मुझे इस पर कमेंट आ रहे थे कि आप जब भी ऑयल करें तो एक बार हमारे साथ ज़रूर शेयर करें कि आप अपने बालों में किस तरीके से ऑयलिंग करती हैं। तो मैं जिस तरीके से अपने बालों में ऑयलिंग करती हूँ, आपको वीडियो फुल वॉच करना है तभी आपको समझ में आएगा कि ये ऑयल मैंने जो बनाया हुआ है उसको किस तरीके से बनाना है। तो सबसे पहले मैं आपको अप्लाई करना बताऊँगी कि मैं इस ऑयल को किस तरीके से अप्लाई करती हूँ। सबसे पहले मैंने यहाँ पर ऑयल को निकाल लिया है। जितनी क्वान्टिटी में आपको यूज करना है उतना आप ऑयल को ले लीजिए। एक चम्मच आपको इसमें एलोवेरा ऐड करना है, एक आपको विटामिन ई की कैप्सूल ऐड करना है। अगर आपके बालों में काफ़ी ज़्यादा डैंड्रफ की प्रॉब्लम है तो आप इसमें एक चम्मच के लगभग लेमन जूस ऐड कर सकते हैं। जब आप इसको लगाना स्टार्ट करें उसी टाइम पर आपको करना है। और आप कोशिश करें जब भी आप अपने बालों में ऑयलिंग करें तो नाइट के टाइम पर करें और पूरे नाइट के लिए अपने बालों को अच्छे से छोड़ देना है। जब आपके बाल में ऑयलिंग अच्छे से लग जाएगी और चार से पाँच घंटे के लिए उसे रेस्ट करने के लिए आपको छोड़ना है। एलोवेरा विटामिन ई की कैप्सूल दोनों हमारे बालों के लिए काफ़ी ज़्यादा यूजफुल है। एलोवेरा से हमारे बालों में ग्रोथ होती है और विटामिन ई कैप्सूल हमारे बालों को अच्छे से सिल्की एंड शाइनी बनाता है, ड्राई होने से बचाता है। तो इस तरीके से आपको अच्छे से अपने बालों में अप्लाई कर लेना है और पूरी नाइट के लिए आपको इसे छोड़ देना है। मॉर्निंग में आपको गुनगुने वाटर से अपने बालों को अच्छे से वॉश कर लेना है। इस तरीके से अगर आप हफ्ते में दो दिन अप्लाई करते हैं या तीन दिन अप्लाई करते हैं तो आप खुद देख पाएंगे आपके बालों की जो ग्रोथ है काफ़ी अच्छे से होना स्टार्ट हो जाएगी, बालों सिल्की शाइनी हो जाएंगे। अगर डैंड्रफ की प्रॉब्लम है तो उससे भी आपको छुटकारा मिलेगा, साथ ही आपको hairfall से भी काफ़ी हेल्प मिलेगी। तो इस तरीके से आप ऑयलिंग कर सकते हैं। चलिए इस ऑयल को बनाना स्टार्ट करते हैं। साथ ही मैं आप लोग को बताऊंगी कि इसी से आप कैसे पैक भी बनाकर अपने बालों में अप्लाई कर सकते हैं। ऑयल और पैक को बनाने के लिए जो भी इंग्रेडिएंट मैं इसमें यूज करने वाली हूँ शायद आपको आपके घर में ही मिल जाएगी, कहीं से कुछ भी ढूंढने की ज़रूरत नहीं है। तो चलिए इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको लेना है थोड़ी सी क्वांटिटी में, जितना आप बनाना चाहते हैं उसके हिसाब से आप यूज कर सकते हैं। थोड़ा सा आपको लेना है मस्टर्ड ऑयल और उतनी ही क्वांटिटी में आपको उसमें ऐड करना है नारियल का ऑयल। तीसरे नंबर में आपको उसमें ऐड करना है कुछ कड़ी के पत्ते। कड़ी पत्ता भी हमारे बालों के लिए काफ़ी अच्छा होता है। उसमें आपको दो से तीन चम्मच ऐड करना है मेथी दाना।
मेथी हमारे बालों में ग्रोथ लाने का काम करता है। अगर आपके बाल तेज़ी से गिर रहे हैं, बालों में शाइन नहीं है, चमक नहीं है, सिल्की नहीं है बाल, तो आप ये वाला ऑयल ज़रूर ट्राई करिएगा, आपको काफ़ी अच्छा रिजल्ट्स देखने को मिलेगा। सारे इंग्रेडिएंट को अच्छे से मिला करके गैस पे आपको अच्छे से पका लेना है। ठंडा होने के बाद आपको इस तरीके से इसे छान करके इसका ऑयल अलग कर लेना है। इस ऑयल को आपको हफ्ते में दो या तीन दिन अप्लाई करना है। आप देख पाएंगे आपकी बालों में ग्रोथ होना स्टार्ट हो जाएगी। और हाँ, आपने जो ये कड़ी पत्ता और मेथी को छान के अलग रखा है, इसका बनाएंगे पैक। थोड़ा सा ग्राइंड कर लेंगे, इसमें ऐड कर देंगे दही दो से तीन चम्मच और ये पैक बन के रेडी हो गया। आप अपने बालों में इसे अप्लाई कर लें, तीन से चार घंटे के लिए लगा रहने दें, बालों को अच्छे से वॉश कर लें। आप देख पाएंगे आपके बाल काफ़ी सिल्की और शाइनी हो जाएंगे, बाल चमकदार हो जाएंगे। अगर आपके बालों में डैंड्रफ और hairfall की प्रॉब्लम है तो उससे भी आपको छुटकारा मिलेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, thank you.